हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अभी कुछ दिनों पहले हमें ये मालूम पड़ा था कि वैसे भारतीयों को टारगेट किया जा रहा है या किया गया है जो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में रह के किसी भी तरीके का रोजगार में थे और उनको अधिक सैलरी या अधिक पैसे की जरूरत थी। कुछ फ्रॉड एजेंट्स उनसे मिलते हैं दुबई में या वैसे ही और भी अलग अलग मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में, और उनको मिस इन्फॉर्मेशन दे के रशिया यूक्रेन वॉर का हिस्सा बना दिया जाता है, जहां पे उनको रशियन आर्मी में रिक्रूट कर दिया जाता है और उसके बाद उनको फ्रंट लाइन सोल्जर बना दिया जाता है। अब जो जानकारी हमारे पास निकल के आ रही उसके हिसाब से Cambodia, जो कि एक बहुत ही छोटा सा देश है, यहाँ पे भारतीयों को कम से कम पाँच सौ भारतीयों को यहाँ पे जबरदस्ती के cyber fraud का हिस्सा बना दिया गया है और उनसे cyber slavery करवाया जा रहा है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमारे पास इससे संबंधित और क्या जानकारी है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये है the Indian express का आर्टिकल, जिसके हिसाब से कम से कम पाँच हज़ार भारतीयों को Cambodia में गलत तरीके से रखा जा रहा है और उन सभी लोगों से cyber slavery करवाया जा रहा है। Cyber slavery क्या होता है? तो सभी भारतीयों को Cambodia में किसी अलग अलग लोकेशन पे रखा गया होगा और उसके बाद उन सभी लोगों को जबरदस्ती के कॉल्स या सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके लोगों को बेवकूफ बना के उनसे पैसे निकालने के काम में उनको ढकेल दिया गया होगा। अब जो साइबर सिक्योरिटी को देखते हैं या जो साइबर फ्रॉड्स को एनालाइज करते हैं, उनके हिसाब से ये है कि जो स्कैमर्स होते हैं उनके पास अपने टारगेट के बारे में बहुत सारे जानकारी होते हैं। तो क्योंकि वो फोन पे या सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके इस तरीके से आपके बारे में कहते हैं कि पॉसिबली कोई भी उनके झांसे में फंस जाए और ये मान बैठे कि सामने वाला जो कॉल कर रहा है ये कोई ऑथराइज पर्सन है। जब इसके बारे में हमारे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स या मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को मालूम पड़ता है तो मीटिंग्स वगैरह किए जाते हैं और एक प्लान बनाया जाता है कि किस तरीके से जो साइबर फ्रॉड्स हो रहे हैं उनको रोका जाए और उसमें भी वैसे भारतीयों को वापस Cambodia से लाया जाए जो वहां पे फंसे हुए हैं। और वैसे भारतीय जो Cambodia में फंसे हुए हैं उनको ये भी कहा गया है कि वो भारत के जो लोग हैं उनसे भी स्कैम करें। और इसी रिपोर्ट में ये बताया गया है कि लगभग बीते कुछ छह महीने में कम से कम पाँच सौ करोड़ रुपया भारत से गलत तरीके से साइबर फ्रॉड्स ने ले लिया है। और उसके बाद जो स्कैमर्स होते हैं या इनके जो सरगना होते हैं ये वैसे लोगों को ढूंढते हैं जो थोड़े से फाइनेंशियली कमजोर हों और जिनको रोजगार की सख्त आवश्यकता है। एक जो पैटर्न समझ में आया है वो ये आया है कि जितने भी जो यंगस्टर हैं जो जॉब देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, उनको ये बताया गया है कि Cambodia में कुछ जॉब वैकेंसीज है और वो जो जॉब वैकेंसी है वो कुछ डेटा एंट्री का जॉब है। तो डेटा एंट्री का जॉब नॉर्मली एक ऑफिस कंपाउंड के अंदर होता है, तो सुन के ये लग सकता है कि ये जॉब काफी एक ठीक ठीक सा जॉब होगा जहां पे आपको कोई फील्ड वर्क नहीं होगा। तो बहुत सारे बातों को आगे पीछे सोचने के बाद लोग इनके झांसे में आ जाते हैं। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि हम भारतीय चाइना को या पाकिस्तान को पानी पी पी के बुरा भला कहते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि चाहे चाइना हो या पाकिस्तान या वैसे और कोई देश जो भारत से जिनके रिलेशन अच्छे नहीं है, कहीं ना कहीं उनको जो संरक्षण है या उनको जो जानकारी है वो भारत के लोग ही उनको देते हैं। अब तक हमारे पास ये जानकारी है कि तीन लोगों को जो भारत के ही सिटीजन थे उनको बैंगलोर से अरेस्ट किया गया है जब वो Cambodia से वापस आ रहे थे। अब इतने दिनों से स्कैम हो रहा है तो कहीं ना कहीं जो स्टेट पुलिस है या उनका जो मैकेनिज्म है या उनका जो इंटेलिजेंस है उस पर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सवाल है। और बहुत बार ऐसा कहा गया है कि कुछ ऐसे यूनिट्स को बहुत ही सेंट्रलाइज तरीके से बनाया जाए, यानी कि पुलिस रिफॉर्म की बहुत सख्त आवश्यकता है। पिछले साल दिसंबर के महीने में एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय के अकाउंट से सत्तर लाख का हेर फेर होता है। उसके बाद वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय पुलिस कंप्लेन करते हैं। उड़ीसा पुलिस काफी एक्टिव होकर इस केस में वो काम करते हैं क्योंकि अमाउंट भी बड़ा था और पॉसिबली अगर ये किसी एक के साथ हुआ है तो संभवतः काफियों के साथ हुआ होगा। और भी अलग अलग चीजों को ध्यान में रखते हुए उड़ीसा पुलिस काफी एक्टिव तरीके से काम करते हैं और उसके बाद वो आठ लोगों को अरेस्ट करते हैं। जब वो आठ लोगों को अरेस्ट करते हैं तो उसके बाद बहुत सारे जो परत है इस स्कैम का उसके बारे में मालूम पड़ता है। उसके बाद सेंट्रल एजेंसीज को इन्फॉर्म किया जाता है और भी अलग अलग जो उनके लोकल इंटेलिजेंस हो उनको अलर्ट किया जाता है और उसके बाद इस स्कैम के बारे में थोड़ा और जानकारी मालूम पड़ता है। कहने का मतलब एक और भी स्टेट्स में इसके बारे में जानकारी मालूम पड़ता है। और अब तक जो जानकारी है उसके हिसाब से ये कहा जा रहा है कि तीन भारतीयों को Cambodia से सक्सेसफुली वापस भारत लाया गया है। उसमें से एक जो Cambodia में फंसे हुए थे, जब वो सक्सेसफुली भारत आ जाते हैं तो the Indian express उनसे कांटेक्ट करते हैं इस स्कैम के बारे में और इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने के लिए। तो उनको ये मालूम पड़ता है कि मैंगलोर में कोई एक एजेंट था जो कि उनको Cambodia में जॉब ऑफर करता है डेटा एंट्री का। और स्टीफन के पास कुछ बेसिक जो नॉलेज था वो कंप्यूटर के बारे में था। उसी इंटरव्यू में ये मालूम पड़ता है कि स्टीफन के साथ इनके दो और दोस्त थे, उनको भी Cambodia ले जाया जाता है और उनको एक ऑफिस कह लें या जो स्कैमर के जो सरगना होते हैं वो इस तरीके से अपना सेटअप करके रखे हुए थे Cambodia में, जिसको देख के इनिशियली किसी को भी ये नहीं लगता कि ये कोई स्कैमर है या तो यहाँ पे कोई cyber slavery करवाया जा सकता है, ऐसा कोई शक हो। और इसी इंटरव्यू में स्टीफन ये बताते हैं कि जो सरगना था यानी कि जो बॉस इंटरव्यू वगैरह ले रहा था वो एक चाइनीज नेशनल था और उसे कोई ट्रांसलेट मलेशियन ओरिजिन का या मलेशियन सिटीजन कर रहे थे। इनका जो मोडस ऑपरेंडी था वो कुछ ऐसा था कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि एक्स हो गया या फेसबुक हो गया या इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पे ये लोगों को उनके प्रोफाइल्स को देखते हैं और अपने जो टारगेट थे उसको वो सेलेक्ट करते हैं। और मोस्टली ये लोग क्या करते थे कि अपना जो प्रोफाइल है वो किसी लड़की या किसी औरत के नाम पे ये बनाते थे और उसके बाद उनसे कॉन्वर्सेशन इनिशिएट करते थे। तो बहुत बार ऐसा भी हुआ होगा कि हमारे पास कॉल आया होगा जहां पे हमें ये बताया गया होगा कि हमारे नाम पे या हमने ही कोई कुरियर भेजा है और उस कुरियर में कोई सस्पिशियस आइटम था, जैसे कि सिम कार्ड हो गया, या पासपोर्ट हो गया। और ये लोग अपने स्क्रिप्ट को कुछ इस तरीके से लिखते हैं कि एक जो कॉमन आदमी है वो इनकी बात को सुन के वो काफ़ी डर जाए और उसी घबराहट में पॉसिबली ये भी हो सकता है कि वो कुछ पैसे को दे दे और वो ये सोचे कि वो केस उसी वक्त या उसी टाइम पे रफा दफा हो जाए। जैसे कि नॉर्मल ऑफिस में होता है या कहीं पे भी होता है कि आपको कुछ टारगेट दिए जाते हैं और आपको अपने टारगेट को मीट करना होता है, तो यहाँ पे भी कुछ वैसा ही था। अगर कोई अपने टारगेट को किसी भी दिन अगर वो नहीं मीट कर पाता था तो उनको खाना वगैरह भी नहीं मिलता था और उनको रूम में सोने के जगह भी नहीं मिलते थे। और इन केस अगर कोई स्कैम करने को तैयार नहीं होता था तो उनको फिजिकल असॉल्ट किया जाता था, इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए जाते थे और पॉसिबली हम समझ सकते हैं कि किसी भी तरीके का फिजिकल या मेंटल असॉल्ट करने से ये लोग नहीं चूकते, नहीं घबराते। सो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि जब भी हम सोशल मीडिया पे किसी भी अननोन लोगों से बात करें तो हम काफ़ी सतर्क होकर बात करें और हमारे पास अगर कोई कॉल आए जिस जहां पे ये क्लेम किया जाए कि वो किसी पुलिस स्टेशन से बात कर रहे हैं या किसी बैंक से बात कर रहे हैं तो हमें काफ़ी सतर्क होकर उस कॉलर को रिस्पॉन्स करना है। और अगर कोई भी हमें बाहर देश में जॉब के लिए ऑफर करता है या किसी भी तरीके का ये कहता है कि उस देश में काफ़ी रोजगार है, वहां पे जाएंगे तो काफ़ी हाई सैलरी मिलेंगी, तो इसके बारे में भी हम काफ़ी बच के रहें और आसपास अपने जो क्लोज कॉन्टैक्ट्स हैं उनसे हम बात करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.